हेलो एवरीवन वेलकम बैक टो अन्दर एकनॉमिक्स क्लास तो हम लोग देख रहे थे एकनॉमिक्स की क्लास उसमें हम लोगोंने लास्ट प्लास तर देखा हुआ है हमारा मॉनिटरी पॉलिसी के बारे में तो आई होप आप लोग को कोई दिक्कत नहीं होगी तो जो भी आवर कॉंटाइक डीटेल्स टेलिग्राम की यह लिंक दी गई है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दी गई है वहाँ पर आप जा करके जोईन कर लिजए फटाफट क्योंकि सारे माटेरियल यहीं पर अवेलिबल होते हैं नमबर टू माटेरियल के लिए भी नीचे दी गई है उसको भी आप लोग डाउनलोड करने के लिए गोद्रू कर सकते हैं आगे बढ़ते हैं हमारा दीज आर आवर कोर्स डीटेल्स जहां पर हमारे प्रिलम्स के और मेंस के भी कोर्स अवेलिबल है जिनके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है तो आ हमारे छूड़ गया है जैसे क्या है कि सबसे पहले एक टॉपिक हमारा था जो इंफ्लेशन के बारे में था हाला कि इंफ्लेशन को हम लोग इंफ्लेशन के टॉपिक में ही जाड़ा डिसकस करेंगे यहां पर किवल और किवल हम लोग थोड़ा सा सरफेशियल बाते कर तो inflation targeting का मतलब यह है कि देखे market में हमारी inflation बहुत ही अराम से फैलती रहती है क्योंकि किस पर depend करती है these depend on demand and supply and demand and supply depends on what this depends on कि आपकी fiscal policy कैसी है तो एक तो यह depend कर जाता है fiscal policy पे number two this depends on monetary policy कि monetary policy कैसी है तो इस पे भी हमारे depend कर जाती है यह monetary policy इसके लावा देखिए this is also dependent on balance of payment also balance of payment हलाकि इसका उत्रा ज्यादा role नहीं होता है बहुती कम role होता है बहुती minimal role आप बोल सकते है ठीक है mainly इन्ही दोनों का role होता है किसी भी inflation के लिए तो सीधी सी बात है हम लोग monetary policy पढ़ रहे हैं तो हम लोगों को inflation का भी एक effect देखने को मिलेगा यहाँ पर fiscal policy में हम लोगों ने जैसा कि last class में भी discuss किया हुआ था कि fiscal policy में हम लोग fiscal deficit थोड़ा सा रखते हैं near about 3% का रखते हैं जिससे की competition अच्छा का सा maintain हो तो हम लोग competition के लिए basically fiscal deficit को बना करके रखते हैं similarly inflation भी हमारी competition generate करती है और इसी वज़े से हम लोग inflation को भी target करते हैं कि थोड़ा मुडा inflation market में रहना चाहिए तो similarly इसी चीज़ को बोला आता है कि inflation targeting a central bank has an explicit target inflation rate range जिस तरीके से fiscal deficit में हम लोग ने बात किया था कि ये near about 3% के आसपास होना चाहिए जिससे competition अच्छा maintain हो similarly inflation में भी हमारे पास एक range होती है और इस range पे ले आने के लिए हम लोग क्या करते हैं target करते हैं और यही हमारी RBI Central Bank हमारी यही बोलती है और वही चीज़ यहाँ पर भी बोला गया है government and RBI agrees on convergence between fiscal and monetary policy तो यह दोनों policy यहाँ पर change किये जाते हैं अब देखें लगातार अब fiscal policy तो यहाँ पर government जो है अपनी budget session के दौरान में बता देती है budget session के दौरान में हमारे different papers होते हैं जैसे macro economic framework data हो गया फिर budgetary data हो गया तो इस तरीके से हमारे यह सब चीज़े cover के लिए आती हैं लेकिन जो monetary policy यह कैसे किया जाता है पहले तो RBI हुआ करती थी लेकिन अब RBI से यह हटा करके body बना दी गई है इसका नाम है MTC या फिर monetary policy committee यहाँ पर RBI के भी member होते हैं और यहाँ पर government के भी member होते हैं तीन member RBI के होते हैं तीन member government के होते हैं और इनका casting vote किया जाता है RBI governor के द्वारा क्या होती है यह सारी चीज़े हम लोग बात करेंगे जब हम लोग inflation का topic पूरी detail में देख रहे होंगे तो उसको हम लोग फिलाल वहीं पर discuss करेंगे यह topic जो है inflation में हम लोग discuss किया जाएगा इसके बाद हमारा आता है twin balance sheet problem twin balance sheet challenge इसका मतलब क्या है मैंने आप लोग को day one बताया हुआता है कि economy किस तरीके से work करती है तो यह जो हमारे economy है this is our economy और बाहर से हमारी कौशी body हो जाती है बाहर हमारी body हो जाती है rb i तो this is our economy clear अब यहाँ पर देखिए industries है here, banks है banks के अलावा, industries है industries के अलावा public है public के अलावा government है this is public actually public है और फिर government है तो banks क्या करती है Industries को loan दे रही होती है Industries जैसे ही loan पाती है वैसे ही अपना काम करना शुरू कर देते हैं काम करने के लिए ये लोग public को hire करते हैं मतलब की employment create कर रहे होते हैं जैसे ही ये लोग employment पाते है salary वाले पाते है salary अपनी चले आते है bank में deposit करने के लिए तो basically यहाँ पर क्या है deposit salary deposit salary अब यहाँ पर basically बात क्या है कि bank के पास पैसा आ रहा है bank वाले पैसा दे रहे हैं healthy system कोई दिक्कत नहीं है लेकिन अगर कोई loan लेने वाला बंदा default कर जाता है, loan वापस नहीं देता है तो यानि employment वी जनरेट नहीं हो पाया, यानि कि public पैसा नहीं पाई, यानि कि bank में पैसा आगे जाकर के जमा नहीं हो पाया and that is how bank team under stress, इस तरीके से bank stress में आ जाता है, तो यह जो हमारी cycle है वो फिर break हो जाती है और जैसे ही यह cycle break होती है अब यह cycle कभी आगे नहीं बढ़ पाती है क्योंकि यहाँ पर problem आ गई है चूंकि यह लोग आगे लोन नहीं दे पा रहे है क्यों नहीं लोन दे पा रहे है क्योंकि इनका पुराना deposit नहीं हो पा रहा है, तो इस तरीके से यहाँ पर basically single challenge नहीं यहाँ पर double challenge हो जाता है कि bank are not getting investment इनके पास investment नहीं आ पा रही है और investment ना आप आने के कारण से यह लोग आगे लोन भी नहीं दे पा रहे है और इसी को बलायाता है twin balance sheet challenge इनके पास investment नहीं आ पा रही है और ना bank ग्रो कर पा रहा है जिसके कारण से ना investment आ पा रहा है क्योंकि यह basically industries या फिर industrial companies के द्वारा ही की जा रही होती है तो यह लोग कर नहीं पा रहे है investment तो इस वज़े से लोन भी नहीं दिया जा पा रहा है इसी को बलाता है twin balance sheet problem clear हो गया क्या चीज़ है इसके बाद आगे बढ़ते हैं अब देखें और्चित पटेल committee 2014 में बनाए गए थी इस समय यह हमारे deputy governor हुआ करते थे और इन्होंने inflation को target करने के लिए एक range बताए inflation की एक range बताए जिससे की market में अच्छा खासा competition generate किया जा सकता है और इन्होंने इस range के बारे में बोला कि दिखें inflation को हमें 4% plus minus 2% रखना है यानि कि इसकी value कहां से कहां vary कर सकती है 2% से 6% तक यह inflation हम लोग carry कर सकते है इसको बोल सकते हैं हम लोग की healthy inflation है this is healthy inflation and with this inflation market is going to be highly competitive बहुत ही competitive हो जाएगी market तो यह रखा गया है clear nominal anchor should be defined in terms of headline inflation अब यह headline inflation क्या होती है core inflation क्या होती है सारा कुछ हम लोग बात करेंगे अपने inflation के topic में बस छोटी सी चीज़ बता देता हूँ headline inflation का मतलब होता है कि बहुत यादा जो volatile होता है मतलब जहां पर variations काफी जादा देखने को मिलते है जैसे oil की price हो गई food की price हो गई तो basically यहाँ पर oil, petrol और food price यह सब जोड़ा जाता है दूसरा होता है जो core inflation होती है जो core inflation होती है इस core inflation में यह काफी आदा stable होती है stable और stable होने के कारण का मतलब क्या है कि यहाँ पर oil और food की price को नहीं जोड़ा जाता है accept कर दिया ता है तो this is except oil and food price तो इस तरीके से चीजें होती है this is more stable ठीक है अनकि इसके detailing हम लोग बात करेंगे जब हम लोग inflation का topic देख रहे होंगे clear हो गया आगे बात करते हैं इसके बाद एक है कि चोड़ी चोड़ी terms है जैसे एक होती है जिसको over leveraged company बोलते है जो dip trap में first गई companies है dip trap में उसी को हम लोग बोल सकते है कि ये over leveraged company है मतलब क्या है इसका मतलब इसका ये है कि suppose कुईसी company ने किसी company ने माल लेते है 100 करोन का loan लिया है 100 करोन लोन और इसकी जो interest बैठ रही है वो माल लेते है interest 10 lakh रुपीज पर year बढ़ रही है ठीक है पर year तो ये आप इनका principal amount principal amount तो हमारा 100 करोन है ही साथ में interest हर साल 10 lakh रुपे बढ़ जा रहा है 10 lakh पर year ठीक है और माल लिजे 10 इन्होंने अगर 10 साल के लिया है तो total 100 lakh 100 lakh जो हता है ये मतलब इनका interest हो गया 100 क्या मतलब 12-12 10 साल के लिया है तो 10 साल का ये हो गया 10 lakh रुपे है तो 100 lakh हो गया 100 lakh मतलब की 1 करोन और यानि की क्या हो गया 101 करोन रुपे है इनका total के total देना है तो अगर ये company ये 10 lakh जो annual है ये अगर नहीं दे पा रही है इनका interest भी अगर नहीं दे पारी हो interest लेने के लिए भी देने के लिए भी ये लोग loan ले रहा है अगर तो इस तरीके के company को बोलते है कि यह debt trap में फस्स गई है या फिर company over leveraged हो गई है तो debt accumulation on company is very high and thus they are unable to pay interest payment on loan clear हो गया क्या चीज़ है कुछ खास important नहीं है just to know you the word कि आप ये word जानते रहिए इसके बाद होता है bad loan income per banks कुछ नहीं होता है जैसे क्या होती है कोई bank है suppose number of banks are there जो कि समय काफी यादा जोती stress में चल रही है तो जिसके भी जिसके भी NPA 9% से जादा हो जाते हैं उन्हीं को हम लोग बोलते हैं क्या bad loan income per banks जैसे क्या है कि PNB का बहुत ज्यादा इस समय bad loan income per bank बोल सकते हैं इसको yes banking non bank bad bank income per bank हो चुकी है तो कुछ खास है नहीं इसके बारे में यह हम लोग ने देखा आगे बात करते हैं इसके बाद देखिए कुछ जब NPA की problem सामने आई थी 2014 के बाद से NPA की problem सामने आना शुरू हो गई थी और उस समय हमारे पास कोई law नहीं था हमारे पास कोई कानून नहीं था जब कानून नहीं होता है तो उस समय क्या होती है चीजें कि मतलब कुछ new norms बना दिये जाते हैं और new norms बनाने के लिए जो संस्था है वो कौन सी है RBI obviously तो RBI क्या करती है नए norm बनाना शुरू कर देती है इस नए norm बनाने में इन्होंने कई सारे new norm बनाया थे जैसे एक फोर था जो S4R के नाम रूप में आया था दूसरा था जो पैरा था तो पैरा के बारे में तो हम लोग डिस्कॉस भी करना है बट यह S4 और यह Asset Reconstruction यह सब चीज़े अब हटा दी गई है because we have now what we have Insolvency and Bankruptcy Code ठीक है तो हम लोग के पास जैसे Insolvency and Bankruptcy आगे हमने इन सारी चीज़ों को हटा दिया और इन सारी चीज़ों के बार हम लोगोंने सीधे Insolvency को रख दिया तो पैरा के बारे में आपनों सीधे थोड़ा से समझ जाईए जिसे कि आपको एक Clarity आ जाएगी तो Public Sector Asset Rehabilitation Agency इसको बुलाया था Asset Rehabilitation, Asset Rehabilitation का मतलब क्या होता है चोटा सा Example एक बताता हूँ जैसे मैंने Economic Survey में भी एक Question आप लोगो मतलब इस तरीकी की चीज़े बताई थी जैसे मालिजे कि इसको ये एक Hotel का मालिक है, Hotel का Owner है इसका Hotel जो होता है बड़े अच्छे जगा पर है लेकिन ये Hotel चल नहीं रहा है ठीक है, Hotel जो होती है वो लगातार Loss में जा रही है तो Loss में जाने पर एक Option है कि इसको Sell Out कर दे ये Sell Out कर दे, Auctioning कर दे लेकिन इससे Problem क्या है, अगर ये मालिक है 100 करोड की वर्थ की है अगर Private Equity के Formative, What is it Private Equity? We will talk in Equity वाले सेक्षन में तो इन्होंने क्या क्या Private Equity के माध्यम से एक किसी Asset Reconstruction Company को इन्होंने ये बेच दिया Asset Reconstruction Company जैसे एक एक जामपल बता देता हूँ, Goldman Sachs ठीक है, Goldman Sachs एक Bank है, Goldman Sachs ये एक Bank है और ये Asset Reconstruction का का काम करती है अब ये Asset Reconstruction Company क्या करेगी, इसको 90 करोण में खरीद लिया 90 करोण में खरीद लिया, ठीक, इन्होंने क्या किया, obviously होटल का जो उनर रहेगा वो एकदम मस्तिया करके जो होता है, तुरंट तुरंट जो होता है, बेच देगा इसको अब तुरंट जो है, जो हमारी Goldman Sachs है, ये क्या करेगी, इस जो हमारी Asset है, मतलब जो होटल है, इसको dismantle करके, पहले तो सर्वे कर लेगी, पहले देख लेगी आखिर में इस इस इलाके में क्या चीज़ बढ़ियां attractive बन सकता है, तो इन्होंने सर्वे करने के बाद ये पाया, क्या होटल की जगा पर, यहाँ पर अगर मैं इसको modify करके, suppose gaming area बना दे रही है, gaming zone बना दिया, gaming zone बनाने के बाद obviously इनका कुछ पैसा खर्चा वर्चा हुआ होगा, माले ते हैं 10 करोड रुपई इनका extra खर्चा हो गया है यहाँ पर, तो इन्होंने 90 करोड में खरीदा था, 10 करोड में और मतलब लगा दिया, इसमें construction में अब इसके बाद क्या होगा, कि यह फायदे में आना शुरू हो जाएगी, एक साल-दो साल के बाद यह फायदे में आना शुरू हो जाएगी, तो जैसे ही फायदे में आएगा, यह लोग अपना यह 10 करोड रुपई जो expensive इन्होंने लगाया है, वो अपना recover कर लेंगे, recover कर तो ये 150 करोड उपीज माल लेते हैं कमा लिया इन्होंने तो इन्होंने क्या किया बिसिकिलि 100 करोड उपे इंवस्ट किया और इस पे 50 करोड उपीज अपनी MARGIN बना ली यह पूरा काम कैसे हुआ यह पूरा काम किया गया क्वाल और किवाल अपने knowledge और experience के basis पे तो इस तरीके से asset reconstruction company काम कर रही होती है इस पूरी चीज़ों को मतलब कि जो hotel से gaming zone में convert करने तक का जो सफर था इसी को बोलते हैं asset rehabilitation या इसी को हम लोग बोलते है asset reconstruction reconstruction clear हो गया क्या चीज़ है तो this is how the thing is ठीक है अब देखिए a public sector asset rehabilitation agency के बारे में बात करें it is a rehabilitation agency को locally called as bad bank is a proposed agency to ensure the NPO of public sector banks in India and to deal with recovery of bad loan तो जो भी bad loan है जिसे hotel वाला था उसके bad loan को हम लोगोंने bad loan मतलब कि जो loss में चल रही थी उस company को हम लोगोंने convert करके एक gaming zone में बना दिया हाला कि यहां पर ऐसा कुछ नहीं किया जाता है gaming zone बगरे में नहीं construct करते हैं bank ही होती है बस recovery करा देती है तो ultimately इन्होंने क्या कर दिया recovery कर दिया recovery कर दिया तो इस तरीके से पूरा का पूरा system वर करता है हाला कि इसको भी हटा दिया गया है अब इसकी जगा पर IBC insolvency and bankruptcy code ही काम कर रही होते है तो हम लोग ज़रा insolvency and bankruptcy code के बारे में भी बात करते हैं यससे पहले जो होता है एक छोटा सटर में helicopter horror of money ठीक है अभी जैसे क्या है कि कोरोना फैला हुआ हुआ है कोरोना फैलने में अब क्या है कि जो higher class है उनके पास भी इस समय पैसे की कमी आना शुरू हो गई है क्योंकि उनके पास सीधी सी बात है earning का source इस समय काम कर नहीं रहा है और expenditure उतना ही बढ़ा हुआ है similarly जो poor class या कह लिजए कि lower class के लोग है इनके पास तो और ज्यादा problem हो गई है तो what government can do government अभी आपने देखा होगा कि government जो poor class के लोग है उनको 500 रुपए या फिर 1000 रुपए इनके account में transfer करा दी है तो transfer करा दी है तो अब government के पास पैसा जो होता है वो नहीं रह गया इनके पास अब पैसे की कमी हो गई है तो अब क्या कर सकती है government government always have option of RBI और RBI के option है पैसा नया प्रिंट कर देते हैं क्या दिक्कत है नया प्रिंट कर देते हैं लेकिन एक्चुली problem क्या है नया पैसा प्रिंट नहीं किया जाता है खेर चलिए पैसा प्रिंट कर दिया गया government के पास बहुत सारा पैसा और आ गया हमारे पास government अब क्या कर रही है हर एक class को पाचपा सो एक खजार रुपए देना शुरू कर दे दिया है तो इस तरीके से नया नोट प्रिंट करके लोगों में पैसा पहुचा देना इसी को बोला जाता है helicopter whore of money helicopter whore of money मतलब कि उपर helicopter इस तरीके से है और यहां से पैसा बरसा दिया गया है आम जनता के बीच में तो इस तरीके से पैसा जो होता है वो दे दिया जाता है ठीक है तो this is how the thing is इसी को बोलता है helicopter whore of money अब यहां पर देखिया helicopter drop और helicopter money is a hypothetical unconventional tool of monetary policy that involves printing huge sum of money and distributing it to the public in order to stimulate the economy clear हो गया आप से एक छोटा सा question है comment box में आप लोग comment करिएगा जिनको भी idea लग रहा है question यह है कि आप printing of money क्यों न किया जाए क्यों न किया जाए मैं क्यों बोल रहा हो कि यह जो होता है favorable नहीं है इससे problem आ जाएगी छोटा सा hint देता हूँ demand and supply mismatch हो जाएगा अब यह कैसे होगा mismatch क्या दिक्कत होगी comment box में आप लोग बताईएगा जिनको जिनको समझ में आता है comment box में question में इसलिए बोलता हूँ repeating इसके बाद आता है हमारा RBI के बारे में RBI के बारे में हम लोग जड़ा देख लेते हैं अब देखें RBI को establish की गई थी RBI Act 1934 के द्वारा Government of India Act 1935 में मतलब 1935 में हम लोगों RBI को establish कर लिया था हम लोग जब under British rule हुआ करते थे लेकिन after independence हमने इसको nationalize कर दिया 1949 में और हमने बोल दिया कि अब RBI एक economy को watch over करेगा economy मतलब अब RBI अलग से bank की तरीके से काम नहीं करेगा ये केवल और केवलब watch dog रहेगा ये एक monitoring agency रहेगी और ये एक तरीके से कह सकते है bankers of bank रहेगा clear तो इस तरीके से ये चीज़ बना दी गई बाकी governed by central board of directors it is the central bank of India and is regulator and control of banking system ये लब तो आप जानते ही हैं आपको ये पता होना चाहिए कि ये कब nationalize किया गया तब फर्स जन्वरी 1949 को ये nationalize किया गया था और बाकी बनाया कब गया था 1935 नो बनाया गया था और इस एक्ट के थुरू बनाया गया था लियर हो गया क्या चीज़ है अब आगे बात होती है कि RBI का काम क्या है तो RBI का काम होता है सबसे पहले bank of issue अगर माल लिजे किसी को कोई दिक्कत होती है bank को जैसे माल लिते है कि अभी जैसे healthy bank फिर जो होता है इस bank को फिर से वापस से healthy बना दिया गया इस तरीके से चीज़े कर दी गई है तो यह measure लिए जाते है bank of issue यह होता है दूसरा bankers to government CDC बात है अगर government को कोई दिक्कत होती है कोई जरूरत होती है या फिर economy को कोई जरूरत होती है तो RBI ही काम में आती है यहाँ पर repo rate, reverse repo rate MSF आप इन सारे concept को यहाँ से relate कर सकते है नेक्स होता है bankers, bank and lender of large stores, CDC बात है एक तरीके से क्या हो गया? MSF, marginal standing facility जो हम लोग ने बात किया हुआ था कि जब भी SBI के पास जैसे पैसा खतम हो गया था तो उन्हों ने किस से मांग लिया था? RBI से, clear? Next is controller of credit अब देखे क्या होता है कि कितना loan देना है, कैसे देना है, यह सारा का सारा बताया जाता है RBI के द्वारा और इसी के लिए हम लोगों ने क्या discuss किया था जैसे base rate के बारे में हम लोगों ने बात किया था marginal MSLR MCLR के बारे मात किया था marginal cost of marginal cost based lending rate के बारे मात किया था फिर मैंने आपनों को बताया था कि this has become flexible lending rate के हो गया है इसके लावाद एक एजेंट and advisor to the government कई बार क्या होता है कि यह RBI जो होती है वो बता रही होती है government को कि what are the conditions what are the prevailing conditions in the economy and what steps you should take ठीक है तो यह सब चीज़े बताई जा रही होती है हमारे RBI के द्वारा कैसे करना है क्या करना है यह सारी चीज़े जैसे अभी present case में देखे होंगे तो corona के case में भी RBI ने अपनी एक पुरी राय बताई है कि देखिए economy अभी कितने दिन और अच्छे तरीके से चल सकती है या किस-किस तरीके से किया जा सकता है दूसरा आप अगर subsidy दे भी रहे हैं तो कितना और subsidy दे सकते हैं तो यह basically क्या हुआ एक तरीके की advice हो जाती है एक तरीके की advice हो जाती है next है national clearing house तो इसमें कुछ खास नहीं है national clearing house में यह basically क्या होती है कि सारी economy की चीजों को बता रही होती है economic issues को सारे economic problems issues सबको यह बता रही होती है तो इसका कुछ खास मतलब नहीं है हम लों आगे बढ़ते हैं इसे होता क्या है कि जितने भी foreign reserves होते है foreign exchange के reserves होते है यह रखा जाता है government के द्वारा मतलब यह होती है government के ownership में यह होती है government के ownership में लेकिन actual में क्या होता है government के behalf पे government के कहने पे on the behalf of government RBI अपने पास रखता है ताकि इस चीज को केवल और केवल safe maintain किया जा सके बस लेकिन अगर कल को question आता है कि foreign exchange foreign exchange reserve पे किसकी ownership है तो ownership आप पताएंगे government of India की रहती है बस यह क्या है उनके नाम पे रख लेते हैं इसके लाबा कुछ supervisory functions होते हैं जैसे आप लोगोंने एक सुना होगा public credit registry PCR या फिर prompt corrective action ठीक है तो दोनों अलग अलग चीज़े है prompt corrective action इसका मतलब क्या है current affairs में आपने पढ़ा होगा इसमें क्या होता है कि जब भी RBI को लगता है कि कोई bank गड़बड काम कर रहा है या कोई चीज ऐसी है जो नहीं करना चाहिए तो RBI तुरंट उन पे measures ले लेता है और तुरंट उनको बताता है कि देखो ये काम नहीं करो ऐसे कर लो वैसे कर लो मतलब एक तरीके से कह सकते है कि this is father of a bank whenever the child या फिर कह सकते है bank जब भी कोई गलत काम करता है तो हमेशा father उसको direct करता है बताता है कि क्या काम करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए public credit registry का मतलब होता है loan को किस तरीके से देना है मतलब loan credit के बारे में इन्होंने एक पूरा का पूरा information connection center बना दिया है तो जैसे अगर कोई बंदा कहीं पर भी default किया है या कहीं से भी loan लिया है तुरंद के तुरंद दूसरे बैंक को भी पता चल जाएगा इस तरीके से supervisory role hold कर रहा होता है next होता है promotional functions तो कई सारे promotions भी किया जाता है RBI के द्वारा जैसे RBI ने अभी recent में money app निकाला है मैंने आप लोगों को current affairs में बताए भी था जहां पर basically क्या है जितने भी blind लोग है जो भी disabled है जो नहीं देख सकते है उनको एक mobile app प्रोवाइड की गई है उस app के जरीए ये लोग मतलब देख रहे है कि note में क्या चीज़े कैसे है कितने का note है ये सब चीज़े promotional बता दियाती है इसके बाद एक नेक्स एक छोटा सा concept है आपके syllabus में इसी वज़े से उतना कुछ खास नहीं है आपको किवल और किवल एक idea होना चाहिए एक overview होना चाहिए बस और कुछ नहीं तो अगर बात करते है nationalization of bank में तो देखिए सबसे पहला bank जो बनाए गया था बी आई एक 1955 हलागे सबसे पहला जो bank था वो थी PNB और यह बनाए गया थी किसके द्वारा यह बनाए गया थी लाला लाजपतराए के द्वारा लाला लाजपतराए के द्वारा bank बनाए गया था ठीक है लेकिन चुछ निशनलाइस bank हो गया था तीन बैंकों को मिला करके तीन इंपीरियल बैंकों को मिला करके एक बैंक बनाय गया था अर फर्स निशनलाइज बैंक बना था हमारा State Bank of India और इसको बनाय गया था State Bank of India Act 1955 के द्वारा 1955 में इसके बाद कई सारे कई सारे मर्जर्स कईये गयते निशनलाइजेशन किया गया था उसमें पार्शली निशनलाइज एट मूर प्राइवेट बैंक्स वाया दे एस्बिए असोसीएट एक यहां पर देखने को मिल जाती है इस तरीकी की चीज़ है इसके लावा देखिए विट बैंकिंग निशनलाइजेशन एक निशनलाइज निशनलाइज 14 बैंक्स 1969 में पहले 14 बैंक्स को निशनलाइज कर दिया गया था और 1980 में फिर 6 और एक्स्टा बैंक को निशनलाइज कर दिया गया है इसके लावा आप बोल सकते हैं कि निशनलाइजेशन का काम हमें 2015 से लेकर के 2018 के बीच में भी देखने को मिला था लेकिन यहां पर हम लोग partial nationalization करते हैं partial nationalization करने का मतलब क्या है यहाँ पर देखिए कई सारे bankों का आपको merger देखने को मिला था merger जैसे क्या है SBI में बहुत सारे इसके associate bank को merge कर दिया गया है similarly कई सारे private bank को अभी इस तरीके से merger वगरे किया गया है तो this is also a format of nationalization but we are not calling it as nationalization clear है तो इस तरीके से चीज़े की जा रही है तो again जो होता है आप इस चीज़े को relate करके देख सकते हैं अब हमारे पास आता है different type of banks अब हम basically हमारा topic स्टार्ट होता है हमारे banking system का तो हम लोग देखते हैं जरा banks के बारे में तो देखे we have number of banks in our economy कई तरीके के bank होते हैं जैसे अगर देखा जया किवल और किवल banks कितने तरीके के हैं तो एक होता है जिसको बोलाता है scheduled commercial bank scheduled commercial bank तो basically यह जो scheduled commercial bank होते है यह bank होते हैं मतलब एक तरीके से कह सकते है full-fledged banks होते हैं इसमें दो तरीके के अगेल हो सकते हैं एक हो सकते हैं जो public banks होते हैं जो government ownership पे रहते हैं या बोल सकते हैं just like public sector enterprise के तरीके से होते हैं जहाँ पर government की ownership होती हैं या बोल सकते हैं इसको हिंदी में सरकारी bank दूसरे होते हैं जो private banks होते हैं private banks और ये purely private होते हैं यहा पर private banks होते हैं private bank का मतलब जैसे ICICI हो गया access bank हो गया तो यह standard charter हो गया तो यह सब जो banks होते हैं वो private bank में आ जा रहे होते हैं clear हो गया क्या चीज है schedule commercial bank के बाद छोटे banks आ जाते हैं छोटे bank का मतलब क्या हो गया जैसे एक होता है जो small finance bank होती है small finance bank इस small finance के लावा होती है और छोटी छोटी फोटी पर आप आ जाएंगे जैसे क्या होता है एक होता है जिसका बनाता है नि रीज्णल रूरल बैंक कर शुटे मोटे कांवा सब्सकर जिसको बलाता है cooperative bank cooperative bank इस cooperative bank के अलावा एक और bank होती है जिसको बुला आता है payment bank payment bank अभी हम लोग सारे के बारे में देखेंगे के करके detail में ठीक है इन bank के अलावा एक और संस्था होती है जो actual में bank नहीं होती है but they are doing same function as of bank जैसे NBFC इसको बुला आता है non banking financial corporation ठीक है अब देखें बैंकिंग में एक special category banking होती है जो इसको बुलाता है special banks इस special banks का मतलब क्या होता है ये लोग banking का काम कर रहे होते हैं लेकिन ये केवल और केवल special sector में कर रहे होते हैं जैसे infrastructure में केवल कर सकते हैं ये केवल और केवल infrastructure के चाहे वो प्राइवेट हो चाहे वो हमारे सरकारी हो दोनों ही प्राइवेट हो या फिर पब्लिक हो लेकिन से हो क्या रहा था कि एक तो ये बैंग सीधी सी बात है बैंग चाहे पब्लिक हो चाहे प्राइवेट हो दोनों के दोनों बिजनस इंटिटी है और बिजनस ही करती है मतलब अपना फायदा निकालेंगी तो फायदा निकालने के लिए कि ये सारी की सारी या तो अर्बन अरिया में कुछ खास नहीं दी जाती थी क्योंकि उनका जो लोन-वुवर इसकीम का funda loan waiver scheme यह जवाला लहरू के टाइम से ही चलता आ रहा है तो loan waiver यह उस समय तो खेर condition थी उस समय सुखा पढ़ जाता था ड्रॉट condition आ जाती थी starvation हो जाती थी तो वो अलग चीज थी तो loan waiver किस चीज आ जाती थी इससे क्या होती थी गवर्णन बोल देती तो इस तरह से उन्होंने क्या किया कि अब हम रूरल एरिया में loan देंगे ही नहीं या फिर मुश्किल कर देंगे तो इससे क्या हुआ कि जो rural एराका है और in fact rural लाके में और भी बहुत सारे reasons थे जिसके कारण से financial inclusion नहीं हो पा रहा था financial inclusion नहीं हो पा रहा था इस financial inclusion के नहीं होने की कारण से government ने देखा कि यार बड़ी दिक्कत है हाँ पर बहुत मतलब problems हैं लोग पैसा ही नहीं पाएंगे और in fact अगर future में कुछ करना भी मुझे होगा कोई action लेना होगा तो हम लोग रीच आउट ही नहीं कर सकते हैं तो इसके लिए open किया गया regional rural bank को निया concept लाया गया regional rural bank और इस regional rural bank के basis पे हम लोगो ने established under provision of ordinance promulgated on 1975 and RBI act sorry RRB act 1976 with an objective to ensure sufficient institutional credit for agriculture and other rural sector clear the area of operation of RRB is limited to the area as outlined by government of India covering one or more district in the state तो basically ये cover किया जाता है किसके इलाके में rural areas में ये cover किया जाता है in fact जितने भी scheduled commercial banks हैं उनको एक कह दीजिए कि limit लगा दी गया उनके उपर constraint लगा दिया गया कि अगर आपको new subsidiaries खोलने हैं अगर आपको नए branches खोलने हैं तो 25% आपके जो branch होने चाहिए वो rural area में होने चाहिए in the format of RRB RRB के format में होने चाहिए जिसमा लिजे कि SBI है SBI ने total mark करके आपने चार branch खोल चुके हैं चार branch खोल चुके हैं अब इनको जैसे ये 5th branch खोलने के लिए ये RBI के पास जाएंगे काएंगे यार मुझे पाचवा branch खोलना है तो काएंगे ऐसा है पाचवा branch आप RRB के format में पहले एक गाउं में खोल दीजे फिर मैं आपको approval दूँगा कि आप खोल सकते हैं क्यों क्योंकि और फोर ब्रांच हो चुके हैं और 25% इनको बना करके रखना होता है तो इस तरीके से क्या करेगे अपनी रूरल बैंक बनाना शुरू कर देती ये कई बार आपने देखा हो गया जैसा पुर्वानचल बैंक हो गया वह भी एक है schedule commercial bank वाले लोग बोलेंगे कि हम पूरा का पूरा यह जो NPA की problem या पूरा का पूरा जो loan का यह threat है या अपने उपर हम क्यों ले हम क्यों पूरा का पूरा बैंक में इन्वेस्ट करें capital हम क्यों खुद अपना लगा है तो गवर्मेंट ने यह का चलो ठीक है हम लोग यहाँ पर आपको थोड़ा सा रिलीव दे देते हैं और एक काम करेंगे कि यहाँ पर जो यह 100% की जो वर्थ रहेगी उस 100% में 50% Central Government दे देगी यह देगी Central Government इसमें से 15% देगी जो State Government है तो State Government अपना 15% दे देगी लेकिन जो बचा wings start establishing in the rural area तो इस तरीके से रूरेल एरिया में अराजी जो हैं वह स्टाबलिश होना शुरू होगा है क्लियर हो गया क्या चीज है इसके अलावां दूथरी बैंक होती है जो होती है को आपारेटीव बैंक का फंड़ा क्या है जद्से ध्यान से सुनते हैं एक चीज जोती है इसको बोलाता है self help group अब जैसे माल लेते हैं कि रूरल इडाके में क्या हुआ रूरल इडाके में बहुत सारे जैसे क्या है कि चाहे men हो चाहे female हो मेल हो चाहे female हो दोनों लोग क्या है कि agriculture ही main activity है और इस agriculture में क्या होता है time बहुत मिलता है क्यों क्योंकि यहां पर होती है एक चीज होती है इसको बोलाता है seasonal unemployment seasonal unemployment एक चीज होती है हम लोग बात करेंगे क्या चीज होती है seasonal unemployment के दोरान में ये लोग खाली बहुत बैठे रहते हैं तो खाली बैठेंगे तो एक option है कि पंचायत करिए, पंचायत करिए, ठीक है, या फिर दूसरा option है कि आप कुछ productive work करिए, तो देखें महिलाओं क्या है, थोड़ी सी productive work ज्यादा करती है, तो महिलाओं ने क्या किया, चार-पांच लोगों के ग्रूप ने आए और कहा कि यार देखो, ऐसा है, घर पे बैठे-बैठे, मजा नहीं आ रहा है, एक काम करते हैं, एक कुछ धंधा करना शुरू करते हैं, कुछ काम धंधा करना शुरू करते हैं, तो इनमें से एक ने बोला कि यार चलो ऐसा है, आम का अचार बना देते हैं, आम का अचार, ठीक है, पिकल्स पिकल्स बनाना शुरू कर देते हैं तो इन्होंने कहा कि यार दखो ऐसा है पैसा कहां से लेके आएंगे सबने कहा ऐसा है, सब लोग अपने अपने पती देव से सौसर रुपए मांगेंगे तो सौसर रुपए मांग करके इनके पास आ गया पांसो रुपए, ठीक है पांच लोग हैं पांच लोग हमा लेते हैं, तो पांसो रुपए आ गया पांसो रुपए से इन्होंने क्या किया पहले आम की चीज़े खरी दियgging और जितने भी रॉव माटेरियल इनको चाहिए, जितनी भी चीज़े चाहिए वो सारी चीज़े उन्होंने खरीदा और उन्होंने क्या क्या 450 रूपीज इन्वेस्ट किया 50 रूपीज अपने पाथ सेव करके रख लिया कि चलो फ्यूचर में कोई जरूरत होगी तो हम लोग फिर से कुछ खरीद भीड लेंगे और इस तरीके से उन्होंने क्या कर लिया पिकल जो इनको बनाना था वो पिकल इन्होंने बना लिया पिकल बनाने के बाद इन्होंने क्या क्या मार्केट में इसको सेल करना शुरू कर दिया मार्केट में सेल किया काफी अच्छा भी का अब इकनी के बाद क्या हुआ कि इन्हें 800 रुपए प्राप्त हुए तो 50 रुपीज माल लेते हैं कि ट्रांस्पोर्ट में इन्होंने खर्चा कर दिया तो टोटल इनके पास माजिन कितना आ गया 300 रुपए और यह जो ग्रुप है वो एक प्रॉफिट कमा लिया अब जैसे प्रॉफिट कमाएंगे वैसे ही क्या हो जाएगी अब यह ग्रुप जो मतलब इन्फॉर्मल ली ग्रुप है लेकिन क्या है कि अब इनको एक कहली जब मोटिवेशन मिल लाएगा और यह ज़ादा अच्छे तरीके से और काम करना शुरू कर देंगे और यह ultimately क्या हो जाएगा यह group आगे जाकर कि business entity बन जाती है business entity काफी अच्छा चीज है बहुत अच्छा इसको बोल सकते हैं कि यह entrepreneurship का एक तरीका है और इसलिए government भी जो है इसी तरीकी की चीजों को जादा-जादा promote करने की कोशिश कर रही है तो यह होता है जो self help group होती है similarly एक चीज होती है जिसको बलाता है cooperative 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 यह एक तरीके की SSG ही होती है बस अंतर क्या होता है कि इनको यह लोग registered होते है यह लोग registered होते है जैसे for example यहाँ पर क्या है cooperative में क्या है cooperative में क्या हुआ कि यहाँ पर महिला भी आसकते है male भी आसकते है females भी आसकते है कोई भी होसकता है ऐसे कोई boundation नहीं है आर्टिकल मर 14 है यहाँ पर तो males और females इन्होंने क्या किया male ने अपना group बनाया या female ने अपना group बनाया लेकिन क्या है यहां पर लोगों को एक trust problem है trust problem पैसा लेके कोई भाग गया या कोई अपना काम नहीं किया कोई कुछ नहीं हुआ दिक्कत हो गई इन्होंने क्या किया कहा कि चलो ऐसा है सबसे पहले register कर लेते हैं अपने आपको तो ये लोग रेजिस्टर कर लिए जाकर के agreement sign कर लिए agreement sign करने के बाद सारे लोग bound हो गए अब कोई भाग नहीं सकता है कोई पैसा लेके भाग नहीं पाएगा तो cooperative अब एक registered entity बनने के बाद ये लोग अपना work करना शुरू कर देते हैं work करते हैं तो यहाँ पर इन दोनों चीज़ों के बारे में डिफरेंस हो जाता है जैसे दार रिष्टर्ड एंटिटी और वहाँ पर कोई है सच रिष्टरिशन वगर नहीं होता है क्लियर हो गया क्या चीज़ है हाला कि बाद में cooperative society को 97th constitutional amendment act के थूँ 2011 में इसको constitutional status दे दिया गया constitutional status ठीक है constitutional status दे दिया गया इनको जो होता है मतलब fundamental right भी दे दिया गया DPSP भी दे दिया गया कि अब ये constitutional status इनका रहेगा इस तरीके से चीज़ों को किया जाएगा अब question नहीं होड़ता है कि जो financial help है ये provide कहां से की जाएगी इसके लिए government ने क्या किया एक cooperative bank माना दिया cooperative bank अब ये cooperative bank ऐसा तो है नहीं कि 97 constitutional amendment act 2011 के बाद ही बनाएंगे नहीं financial help तो पहले से प्रवाइट की जा सकती थी तो इन्होंने cooperative bank बहुत पहले ही खोल दिया था आप समया गया cooperative bank का मतलब क्या है तो initially set up to subplanned indigenous sources of rural credit mostly serve the need of agriculture and allied activity rural based industries and to a lesser extent trade and industry in the urban areas clear हो गया क्या चीज़ है cooperative banks have three tire structure three tire structure हो जाती है cooperative bank जैसे एक होती है जो primary credit society हो जाती है primary credit society PCS इस तरीके से agriculture अर्बन दूसरा होता है district के लिए होता है तीसरा होता है state cooperative banks तो इस तरीके से अलग-अलग चरीके की चीज़े होती है इसको उतना जाद आपके लिए important नहीं है आपको केवल इसमें समझना था कि आखिर में cooperative में क्या चीज़ है clear अब यहाँ पर जो दोनों में difference हम लोग दे जाते है cooperative bank और commercial bank में अंतर क्या है cooperative bank में अगर बात किया जाए तो देखिए ये लोग these are cooperative societies governed by cooperative society act 1904 तो cooperative society act 1904 के द्वारा ये लोग registered होती है वही commercial bank के बारे में बात करने तो commercial bank क्या होती है banking regulation act 1949 के द्वारा ये लोग registered होती है जिसमें RBI को बनाये गया है कि एक entity रहेगी जो watch out कर रही होगी monitor कर रही होगी तो यहाँ पर क्या है कि commercial bank सा joint stock company they are governed by the banking regulation act cooperative bank के बारे में बात करें तो cooperative banks generally provide short term medium term और long term finance to agriculture and allied activities तो basically ये rural इलाके के लिए ही mainly होता है हले कि काम ये हर जगा करते है बट mainly होता है वह अगर commercial bank के बारे में बात करें तो they are short term, medium term, long term किसी की तरीके से लोग finance कर सकते हैं लेकिन किसके लिए, trade के लिए, commerce के लिए, industry के लिए in fact हर चीज के लिए करते है इसमें trade के नाम पे agriculture product का भी trade हो सकता है allied activities का भी trade हो सकता है तो anything, this is broad concept ये broad concept है cooperative को बारे मात करें, देखें lend finance to their members only तो जितने भी members होंगे cooperative में यसे cooperative society के जो members होंगे के लिए उनको ही lend करेंगे लोग और जबकि ये किसी को भी कर सकते है anyone, clear हो गया क्या चीज है तो इसके लिए आपको cooperative होना जरूरी है, cooperative society में होना जरूरी हो जाता है तो basically ये क्या है, तरीके से बोल सकते हैं कि कोई एक छोटी सी business entity होगी उनको लोन देते है ये ठीक है आप पहुचेंगे आप कहेंगे मुझे लोन देदो कहेंगे तुम कौन हो पता नहीं तो छोड़ देंगे आपको तो cooperative banks प्रोपरेटर रेलेटिवली स्मॉल इसके छोटे स्केल पर काम कर रहे होते हैं कि ये बड़े लेवल चोटे लेवल हर तरीके हो जाते हैं तो लेंट टो एनिवन हुइस विलिंग तो बॉरो और सटेस्वाइब कंडिशन सब्सक्राइब रखवाते हैं और उसके बाद आपको लोन देदेते हैं यहां पर क्या है वाइड रोंज और फिनेंशल एससेट और चीज़ होती है चोटे लेवल पर और आजाई है डिस्टिक होती है डिस्टिक के बाद क्या होती है चोटे लेवल पर और मतलब विलेज लेकर आजाता है तो यहां पर क्या होती है कि हलेकी इलाके पर कोपरेटिव रहती है और कोपरेटिव काम कर रही होती है इस्टिक हो गया या फिर विलेज हो गया क्लियर और जब कि वही क्या है commercial bank यह क्या है joint stock company ऐसी दी सी बात है cooperative के बारे बात करें तो देखिए basically यह नाबाड के द्वारा नाबाड के द्वारा यह लोग जो है वो monitor किये जाते हैं जैसे यहां पर RBI के बारे मैंने बताया था जैसे RBI मतलब जो banks वगर हैं उनको watch out कर रहा होता है वैसे नाबाड जो है वो watch out कर रहा होता है जो cooperative banks होते हैं cooperative banks क्लियर इस नाबाड को कौन देखता है इस नाबाड को भी आर्विए देख रहे होते हैं तो आर्विए इस दा कह सकते है supreme entity जहां पर देखा जा रहा होता है अब इसके बाद हमारा next आता है banking sector reforms बहुत सार हो गया 1990 के 1991 में LPG liquid जो हमारा liberalization privatization globalization यह हमारा एक policy reform आया था इस policy reform के बाद से क्या हुआ था कि कई सारे sectors open कर दिये थे बैंकिंग में धी sector open कर दिये थे प्राइवेट के लिए और यहां से क्या हुआ कि banking sector में भी reform की need आने शुरू हो गए तो banking sector में जब need आनी शुरू हो तो इन्होंने क्या है government of India ने committee बना दिया कि recommendation पहले आप लोग बता दीजे कि भी क्या चीज़ है क्या दिक्कत आ सकती है कैसे हमें काम करना चाहिए तो इसके लिए नर्सिमन committee बनाए गए थी और यह बनाए गए थी 1991 में इन्होंने recommendation क्या किया है इन्होंने कहा कि देखिए ह हमें operational flexibility देनी होगी हमारे जितने भी banks होगे इसके लावा internal autonomy for public sector banks in their decision making process अभी तक क्या होता था कि जो government होती थी वो खहलीजे कि जो होता है अपने जो decisions होती थी उसको super impose किया जाता था उसी चीज़ को करवा दिया था था कि जो government बूल रही है लेकिन अब क्या है internal autonomy देना शु association बना सकती थी इसके लावा जो हता है greater degree of professionalism in banking operation यह दिया जाना शुरू हो गया तो यहाँ पर कुछ norms कुछ recommendations दी गई थी इन recommendation के बाद से क्या हुआ कि action होना शुरू हो गया लेकिन वापस से फिर दिक्कतानी शुरू हो गया और यहाँ पर कुछ खास recommendation मिली नहीं तो वाप recommendation committee वो recommendation दिया गया था हमारे 1998 में तो नर्सीमन two committee बनाएगी 1998 में इन्होंने कहा कि need for stronger banking system with merger of public sector bank यहाँ पर क्या number of banks वो रखे हैं we need merger ताकि छोटे-छोटे 10 बैंक की जगा पर कम से कम दो बैंक रहें जो बड़े बैंक रहें in fact मैंने economic survey में भी discuss किया हुआ था कि हम लोग we are going to 5 trillion economy हम लोग 5 trillion economy बनने का सपना देख रहे हैं और हमारा केवल और केवल SBI ही एक bank है जो top 10 मतलब top 100 bank की list में है जबकि हमारे पास कम से कम 6 ऐसे bank होने चाहिए जो top 10 में होने चाहिए अगर हम लोग 5 trillion economy बनने वाले है तो top 10 में maintain करके रखे हुए हैं जो कि इनकी economy बहुत छोटी है और हमारी economy इतनी बड़ी है फिर भी हमारे banks में है तो हमें क्या है कि merger करके बड़े bank बनाने की जरूरत है इसके लावा we need to make a legal framework for loan recovery loan recovery के लिए हमें legal framework बनाने की जरूरत है हमें banking sector में three tier structure मनाने की जरूरत है three tier का मतलब क्या हो गया बड़े bank फिर छोटे bank इन तरीकी की structuring करने की जरूरत है अब इसके पास से हमारा होता है insolvency and bankruptcy code अब यह insolvency and bankruptcy code जैसे कि मैंने बोला था कि 2014 में loan की या कह लिते हैं कि NPA की बहुत सारी problem आना शुरू हो गए अभी हम लोग देखेंगे भी NPA क्या होता है non performing assets क्या होती है stress asset क्या होती है doubtful assets क्या होती है अभी हम लोग थोड़े दिर में देखते हैं इनकी भी terminology फिलाल देखें NPA की problem आई थी तो उसके बाद से तुरंद के तुरंद RBI के पास सारे bank दौर करके पहुच गए और उनने बोला कि यार हमारा कुछ भाग कुछ करिए देखिए हमारे क्या दिक्कत है तो RBI ने अपने अलग-अलग different schemes निकाल करके कोशिश किया था इनको मतलब बचाने के लिए लेकिन क्या हुआ ये different schemes obviously क्या है कि इनके पास चुकि legal banking नहीं है तो इसलिए क्या हुआ legal banking की बात करना शुरू कर दिया तो government of India ने फिर ultimately insolvency and bankruptcy code पास किया और पास करने के बाद अब ये बन गया है वसूली भाई clear अब क्या है कि कोई भी लोन लेके भागेगा तो वसूली भाई उनसे वसूल लेंगे clear अब जड़ा दिखिए इसमें हुआ क्या है the court provides clear coherent and speedy process for early identification of financial distress and resolution of entities if the underlying business is found to be viable यहाँ पर देखिए दो term लिया गया है एक लिया गया है insolvency और दूसरा लिया गया है bankruptcy bankruptcy का मतलब है कि अब यह bankrupt हो गया है अब इसके पास पैसा वैसा नहीं बचा है कि यह अब वापस से return कर सके दे सके लोगों को उनका वापस पैसा लेकिन insolvency का मतलब होता है कि अभी condition गड़बड हुई है लेकिन bankrupt नहीं हुई है यानि कि अभी ही identify अगर कर लिया जाए तो अब bankrupt होने से बचाया जा सकता है मतलब bankrupt होने से पहले की condition को ही बोलायाता है insolvency it's just two option restructuring जैसे क्या है मालिते insolvency हो गई है तो एक option है कि वापस से इनको नया दौर में लेके आया जाए नया दौर का मतलब क्या हो गया यहाँ पर new version कुछ न कुछ चीज़ की जाए जैसे new version में आ जाए और उसको बोलते हैं हम लोग restructuring true restructuring किया जाए मतलब कुछ नये changes किये जाए जिसके तुरू यह more attractive हो और जादा से जादा loan देना शुरू कर दे या फिर किसी तरीके से इनके पास deposit आना शुरू हो जाए मतलब इनके पास क्या है भगवान का एक हाथ पढ़ जाए और इनके पास पैसा हातो रातो रात आना शुरू हो जाए if the firm is viable and liquidation is not possible financially viable clear एक तरीका यह हो जाता है दूसरा तरीका खेर होता ही है कि RBI इसको control में अपने ले ले फिर आता है the new code will replace existing bankruptcy law and cover companies अब यह bankruptcy law क्या है bankruptcy law वही जो loan के लिए हम लोगों ने legal framework बोला था ना 1998 में हमारे नर्सिमन कमिटी ने तो इसको बना दिया गया था 2000 के around around में और इस तरीके से हमारी यह bankruptcy के loss शोड़ रहे होते थे लेकिन यह bankruptcy laws NPA की problem को कभी सोचा भी नहीं था by the government तो यह तरीका मतलब निया code जो होता है वो cover कर रहा होता है हर एक तरीके को मतलब हर एक चीज़ को तो मैनी और स्वाइ एक्स विल बी सच सब्स्रिट्यूटेड गाइड़ बाइड़ इन्सॉलमेंसियन bankruptcy code on bankruptcy matter as it consolidate improve the existing laws तो नय laws बनाएगा है time frame इसमें क्या है इसमें bankruptcy code में है क्या bankruptcy code में ये है कि आपका जो भी जो भी मुद्दा है जो भी मामला है वो जल्दी से जल्दी निप्टाने की कोशिश की जाएगी तो 180 days after the process is initiated मतलब इनको 180 days का मौका दिया गया है मतलब कह सकते है कि six month का मौका दिया गया है कि ये लोग फटा-फट करके अपना decision दे दे decision आ जा मतलब कि ये time bound manner में का सबसे main important यही चीज़ है कि time bound manner में यहाँ पर कारिवाई की जाती है लेकिन ऐसा तो है नहीं कि जल्दी बाजी में फटा-फटा दिया जाए इन्होंने क्या है कि एक buffer time भी दिया हुआ है मतलब एक extra extended extension भी दिया है और वो दिया है थ्री month का 3 month का मतलब क्या हो गया 90 days 90 days का इन्होंने extension दिया है मतलब कह सकते हैं कि nine month में इनका decision आना ही आना है तो यह तरीका अपनाया गया इस इन्सॉलवेंसी और बैंकरप्सी के द्वारा इस बैंकरप्सी में basically 4 pillars है four pillars are there one is in solvency and bankruptcy board of इंडिया जो कि ultimately body का नाम है जो overall मतलब इंडिया लेवल पर काम कर रही होती है इस इस बोर्ड में कुछ professionals हैं और यह professionals basically यही insolvency का काम कर रहे होते हैं इसके लावा इनके पास कुछ agencies भी होती है जो जिसको बलाता है insolvency professional agencies और कुछ information utilities भी होती है जिनके थूँ यह information निकाल रहे होते हैं insolvency की condition को watch out कर रहे होते हैं इसके लावा creditors and also borrowers can initiate the IBC proceeding creditor and borrow can initiate the IBC proceeding कुछ खास है नहीं देखिए provisions के बारे में बताये गया तो हम लोग इसको skip करते हैं हाला कि मैंने IBC के बारे में economic survey में बहुत ही detail में बनाए बता रखा है और यह detailing आप लोग जो लोग नहीं देखे हैं उपर देखिए आई बटन बन के आ रहा होगा इसको आप लोग क्लिक करके watch out कर सकते हैं यहां पर मैं नहीं बता रहा हूँ bankruptcy code has provision to address cross-border insolvency to bilateral agreement with other countries तो दूसरे country में अगर कोई भाग गया है तो वहाँ से भी हम लोग extradition treaty वगर है केता है तो उनको बुला करके हम लोग agreement कर सकते हैं workers interests are highly protected under the law तो workers के protection को हम लोग इस तरीके से काफी ज़ाधा maintain करके रखे हुए हैं तो this is all thing about this insolvency bankruptcy code वीडियो काफी लंबी हो रही है तो हम लोग इसको यही पर stop करते हैं इसके part 2 में हम लोग देखेंगे बाकी के banking provisions तो हम लोग उसमें देखते हैं बाकी की CJ चले फिर हम लोग part 2 में मिलते हैं